सफलता तब होती है जब तुम अपनी उम्मीद से आगे अपनी काबिलियत का वजूद साबित करते हो। एक बार सभी का फिर से स्वागत है जय अकेडमी के शानदार प्लेटफॉर्म पे। मैं आपका मेंटोर बड़ा भाई आपका एक बार फिर से बहुत सारे बच्चों की जो जेन्युइन से डाउट्स है वो लेके आ चुका हूं। aiims BSc nursing की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के लिए अगर बात करें तो करीब करीब वो ओवर होने वाली है। बच्चे इस बात को लेकर कंसेप्शन में है कि जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, यानी कि जिनको क्वालिफाइंग लिस्ट के अंदर नाम नहीं आया, वो बच्चे क्या सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर पाएंगे? क्या वो आगे aiims के किसी भी फर्दर राउंड में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, या फिर अब उन्हें आशा होप छोड़ देनी चाहिए 2024 के BSc nursing aiims के अंदर एडमिशन लेने को लेके? आपके इन तमाम सवालों के जवाब मैं इस वीडियो के अंदर दूंगा। आप वीडियो पे बने रहिएगा। जो बच्चा पहली बार आ रहा है, जो मेरा छोटा भाई बहन पहली बार आ रहा है Jay Academy के प्लेटफॉर्म पे, तो आप इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ साथ आपके एजुकेशनल यानी Jay Academy आपके लिए aiims के पर्टिकुलर बैचेस भी स्टार्ट कर चुकी है, जहां पढ़ के अपनी एक सीट को हासिल कर सकते हैं। 2024 में हजारों बच्चों ने सिद्ध किया है। मैं आपको दिखाता हूं। आप देखिए, ये वो बच्चे हैं जो टॉपर्स हैं, जिन्होंने रैंक लेके आए, और सब इतने ही नहीं, और भी बहुत सारे बच्चे हैं, इनके अलावा भी बहुत सारे बच्चे हैं। तो मेनली क्या है कि जो आपके मन में जो डाउट, कोई दुविधा, जो परेशानी है कि हम पार्टिसिपेट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, उसको लेके बात करता हूं। सबसे पहले aiims की जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट थी, aiims की जो पहली मेरिट लिस्ट है, उस लिस्ट के अंदर करीब करीब आपके पास में जिन बच्चों के नंबर हैं उसमें अगर मैं बात करूं जनरल, EWS and OBC, इस कैटेगरी के करीब करीब 6 से लेके 8000 रैंक तक के बच्चों को इसमें इनरोल किया गया, यानी इन बच्चों को ही aiims ने क्वालिफाई माना है। आगे अगर बात करें एससी और एसटी को लेके, अगर आप इस कैटेगरी में हैं तो यहां पे 10 से लेके 12,000 बच्चों तक क्वालिफाई माना गया, यानी इस लिस्ट के अंदर करीब करीब 12,000 बच्चों के नंबर हैं। अब यही 12,000 बच्चे aiims की 1291 जो BSc nursing की सीट्स हैं उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो राउंड फर्स्ट हो, राउंड सेकंड हो या फिर मॉपअप राउंड हो, कोई भी राउंड हो फर्दर काउंसलिंग का, सिर्फ यही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। यानी जिन बच्चों का क्वालिफिकेशन लिस्ट में नाम नहीं आया है वो बच्चा 2024 की काउंसलिंग से एक तरीके से बाहर हो चुका है।
यानी उसके पास aiims में इस साल एडमिशन लेने का तो ऑप्शन नहीं है, तो क्या करें? अब वो बच्चे जो जनरल कैटेगरी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं, ओबीसी से हैं, एससी से हैं और एसटी से हैं, अगर आप इन तीन कैटेगरी से आ रहे हैं और आपका स्कोर जो है वो 55 प्लस है, साथ ही साथ में या तो आप 2023 में या 2024 में, इनमें से किसी दो ईयर में ट्वेल्थ पीसीबी से पास आउट हैं, तो आप डेफिनेटली अपने बेहतर फ्यूचर के लिए ड्रॉप लीजिए और इतना शानदार ड्रॉप लीजिए कि सिलेक्शन श्योर हो जाए आपका, सिलेक्शन श्योर हो जाए। अगर आप S C S T category से आ रहे हैं और आपका स्कोर इसके बीच में है, गॉड ब्लेस मी, थोड़ी सी बेटा तबीयत ठीक नहीं है, बट वीडियो बनाना ज़रूरी था, दैट्स वाई मैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेकर, क्योंकि बच्चों के लगातार बेसिस पे यूट्यूब पे कमेंट्स आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ज़रूरी होता है कि मैं आपके कमेंट्स के रिप्लाई दूँ। तो अगर आप इस कैटेगरी में आ रहे हो तो कहीं ना कहीं आपके पास भी यही एक ऑप्शन है कि आप बेहतर करियर बना सकते हो। वापस से आपके पास में चॉइस है, वापस से ड्रॉप ले पाओ। मेन चीज़ क्या है कि अगर आप तैयारी कर रहे हो तो तैयारी के लिए सही दिशा, सही मार्गदर्शन बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे पास में सही टाइम है, मैं कर सकता हूँ, तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं सीरियसली। अगर इस कैटेगरी में आप आते हो तो आप मेरे अकॉर्डिंग आप ड्रॉप लीजिए, अदरवाइज फिर आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि aiims एक बेहतर चीज़ है। aiims में अगर आप करियर बनाना चाहते हैं, आपकी वहाँ पे एकेडमिक हॉस्टल फीस जो है वो पर ईयर की हॉस्टल फीस करीब करीब छः हज़ार दो सौ रुपये है BSc nursing की, जबकि अब एबीएस की तो बारह सौ रुपये ही है। यानी कि अगर मैं बात करूँ तो आपका पर डे का जो खर्चा है वो पैंतालीस रुपये के आसपास आता है। अब आप सोचो चार साल का करियर अगर आपने अच्छे से बना लिया यहाँ पे, एक साल आपने ड्रॉप करके, उसके बाद में जो एम्स ही कंडक्ट करवाता है दोबारा एग्जाम नॉरसेट, वो अगर आपने तैयारी की तो आप नर्सिंग ऑफिसर पोस्ट पे लग जाओगे और आपकी सैलरी अस्सी हज़ार। अभी मैंने अपने कुछ जूनियर्स, कुछ फ्रेंड्स से बात की जो aiims कल्याणी में, aiims नागपुर में, aiims जोधपुर में, aiims ऋषिकेश में लगे हुए थे। अभी परसों ही हमारा रीयूनियन हुआ था, वो मिले थे मेरे से, तो मैंने बात की थी। आपको याद होगा मैं आपको अक्सर एक कहानी सुनाता हूँ कि मेरा एक फ्रेंड जो था, जिनसे मैं मिलवाऊंगा अभी आपको, जो ऋषिकेश में थे, उन्होंने दो महीने मेडिकल विदाउट सैलरी लीव ली और जोधपुर aiims में ट्रांसफ़र करवा लिया। मतलब जोधपुर aiims के लिए फाइट किया अगेन एग्जाम और क्वालिफाई कर लिया। तो मेन चीज़ क्या है, पॉसिबिलिटीज़ हैं, आप अपने बेहतर भविष्य के लिए पढ़ सकते हो, क्योंकि जो सिलेक्शन लेता है वो आप ही के बीच का है। ये जो हज़ारों बच्चे आपको दिख रहे हैं, जिन बच्चों ने रैंक ली है, ये बच्चे आप ही जैसे बच्चे हैं, ये कोई और नहीं है, ये आप ही के कैटेगरी के बच्चे हैं बेटा, आप ही जैसे बच्चे, इन्होंने मेहनत की और आज इस मुकाम पे है कि 99.98.97.95 परसेंटाइल तक लेके आ रहे हैं। तो मेन चीज़ क्या है कि तैयारी, आप किस तरीके से तैयारी करते हैं। अगर आप चाहते हैं प्रॉपर तैयारी करना, ये बैच आपके लिए है 2025 का। ऑलरेडी बैच स्टार्ट हो चुका है आपका 25 से, 10-12 दिन हो चुके हैं। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, आपके मन में ये है कि हाँ मुझे तैयारी करनी है, जान लगानी है, तो आप Jay Academy की इन डेमो क्लासेस को भी आके चेक करिए। वैसे हमारा डेमो क्लासेस का कोई प्लान होता नहीं है, हमारी जो मेन क्लास है वही डेमो क्लास रहती है, तो उन्हीं क्लासों को हम फ्री कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं तीन तीन चार चार क्लासें डाल रखी है, पीडीएफ नोट्स डाल रखी है, किस तरीके से Jay Academy का माहौल है, पढ़ाया जाता है यहाँ पे हर एक चीज़। ये बैच आपके पूरे के पूरे साल भर, यानी कि वापस आपका एग्जाम होगा aiims तक, तब तक आपका स्टार्ट रहेगा। इसमें आपके क्रैश कोर्स भी है, टेस्ट सीरीज भी है, रिवीजन नोट्स भी है, हर एक चीज़ शामिल की गई है। डेली बेसिस पे आपको डीपीपीज मिलती है, ताकि practice make a man perfect. हम प्रैक्टिस पे फोकस ज़्यादा करते हैं क्योंकि aiims हलवा तो नहीं है भाई, हर कोई तो नहीं निकाल सकता। हम चालीस हज़ार क्वेश्चन का टारगेट कर रहे हैं इस बार, यानी प्रैक्टिस 2023 में मेरा टारगेट साढ़े अट्ठारह हज़ार क्वेश्चन का था, हमने उसे पूरा किया और इस बार जस्ट मैंने अमाउंट डबल कर दिया। रीज़न पता है आपको क्या, कि aiims में सोचो जहाँ साठ हज़ार बच्चे फॉर्म भरते थे वहाँ एक लाख पंद्रह हज़ार बच्चे, और 2025 के अंदर आप ये टारगेट लेके चलिए कि ये बच्चे दो लाख तक चले जाएंगे। तो वही बच्चा सेलेक्ट होगा जिसकी प्रैक्टिस बहुत धाकड़ होगी, बहुत शानदार तरीके से प्रैक्टिस होगी, वो बच्चा सेलेक्ट होगा। तो मेरा कहने का मोटिव यही है कि अगर आपने ठाना है कि नहीं मुझे सिलेक्शन चाहिए, रिपीट करना है मेरे को, तो बेटा फिर नो if no but, जान लगा देना अपनी, क्योंकि aiims सच में जान लगाने वाली चीज है। ये जन्नत है, ये मेडिकल फील्ड की जन्नत है बेटा। आप किसी भी aiims में जाओ, वहां का ऑरा, वहां का माहौल इतना शानदार है ना कि आप अपनी लाइफस्टाइल चेंज कर दोगे। आप देखो वहां पे, तो उसके लिए तो जान लगाना बनता है यार, क्योंकि हम हमारे हमारे अपनों के सपनों के लिए लड़ रहे हैं। तो आप लड़ सकते हैं, बस एक छोटा सा आपको एफर्ट डालना है। क्या? डेली कॉन्टिन्यूअस आपको क्लासेस करनी है, डेली कॉन्टिन्यूअस आपको पढ़ाई करनी है। अगर आप रोज छोटी छोटी चीजें करते ना, आपको इस दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं है जो रोक सके aiims में जाने से। तो होपफुली जो aiims का रूल था क्वालिफाई को लेके और आपके बीच की जो मिसकंसेप्शन थी कि मैं करूं क्या करूं नया करूं, वो भी मैंने दूर की होगी। फिर भी मैं वेट करूंगा आपका कमेंट सेक्शन के अंदर कि आप मुझे कमेंट जरूर करिए कि 2025 में किस किस बच्चे का कौन कौन सा aiims टारगेट है। कौन चाहता है कि मुझे aiims ऋषिकेश मिले, कौन चाहता है मुझे aiims दिल्ली मिले, कौन चाहता है मुझे aiims जोधपुर मिले, क्योंकि बहुत बेस्ट aiims है, यहाँ की लाइफस्टाइल बहुत अलग है। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए था एंड इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कोई भी डाउट्स हो आप डेफिनेटली मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, मुझे कॉल कीजिएगा, मैं आपको मेरे नंबर दे देता हूँ।
Nine three five two one double eight seven zero four, ये मेरे पर्सनल नंबर है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप व्हाट्सएप पे भी मुझसे बात कर सकते हैं। अगर आप व्हाट्सएप पे बात करना चाह रहे हैं, व्हाट्सएप मैसेज करना चाह रहे हैं, तो व्हाट्सएप पे मैसेज मुझे आप यहाँ करिए, कॉल मुझे आप यहाँ करिए। ये हेल्पलाइन नंबर है जय अकेडमी के। साथ ही साथ में एक कंपलसरी जो चीज़ है वो ये है कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर जुड़ जाइए। टेलीग्राम चैनल पे करीब करीब अट्ठारह हज़ार बच्चे जुड़े हुए हैं। अब ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि हम जय अकेडमी पे इन्फॉर्मेटिव नहीं, आपके अकेडमी के लिए भी बहुत सारी चीज़ें लेके आते हैं। शॉर्ट नोट्स हो गया, एमसीक्यूज़ हो गया, क्विजेज हो गए, हर एक चीज़ बहुत बेहतरीन तरीके से। तो अगर आप इसका हिस्सा बनेंगे तो कहीं ना कहीं आप रोज़ अपने आप में इंप्रूवमेंट कर पाएंगे। तो हिस्सा बनिए एक अच्छे परिवार का, क्योंकि हमको इस चीज़ को आगे लेके जाना है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी।